तो बच्चों कुछ फैक्ट हम लोग लिख लेते हैं जैसे आल बेसिक रेडिकल्स क्लॉराइट सॉल्ड़ सभी बेसिक रेडिकल्स के जो क्लॉराइट सॉल्ड़ होते हैं एक्सेट दो जाओ अब इसका यूज करने की सोचना है कि अच्छा अगर क्लॉराइट इन्सॉल्ड़ है मतलब कौन इन्सॉल्ड़ है ठीक ना एक्सेट जानी की जो फर्स्ट ग्रॉप है ठीक ना एजी प्लस पीबी टू प्लस हएच एजी टू टू प्लस और एक है सी यू प्लस के वल इनके ही जो क्लॉराइट होते हैं वो क्या होते हैं इन्सॉल्ड़ होते हैं बाकि सभी के कॉलाइट क्या होते हैं, पर आफो, सॉलिबल होता है. ठीक है? सभी बेशिक रेडिकल जो होते हैं, अपने लिस्ट उखेश उलिबल फॉर्म में प्रेसिपिटेड होता हैं, ठीक है? सभी बेसिक रेडिकल अपने लीस्ट सॉल्वल फॉर्म में क्या होते हैं प्रेसिपिटेट होते हैं एक्सेप्ट पीबी सील पीबी सील्टु एक्सपेरिंगली सॉल्वल सॉल्ट होता है और इसे में बिताया था कि अगर करम पानी में हाट वाटर कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा यह सॉल्वल हो जाएगा ठीक है अगर बच्चो के एस्पी की ऑर्डर अगर बात किया जाए तो जिसे क्लॉराइड का क्लॉराइड के के एस्पी की वैलु सबसे कम किसका होगा वस्त भूकर ठीक न अगर हम ग्रूप वाइज करते हैं तो ख्रीच में होता है इनक्रीज होता जाता जैसे फर्स्ट ग्रूप के क्लोड की केस्पी मिनिमम होगी, सेकेंड ग्रूप की उससे थोड़ी ज्यादा होगी, थर्ड ग्रूप की उससे और ज्यादा होगी, फोर्थ ग्रूप की और ज्यादा होगी, ठीक है, क्योंकि लीश्ट ग्रूबल जो होता है, उसी की फॉर्म में यह क्या होते हैं प्रिसिपिटेट होते हैं ठीक है जैसे जैसे जो आज सेकेंड ग्रूप के इसलफाइड की इसलफाइड का केस्पी जो होगा वो क्या होगा फोर्थ ग्रूप के सलफाइड के के स्पी से क्या होगा काम होगा क्योंकि लीस सॉल्फाइड है तो पुस्चेन बच्चों कैसे भी दिया जा सकते हैं कई बार होता है वार्म सलूशन लेने का कारण होता है ठीक ना तो रीजन ओफ टेकिंग वार्म सलूशन तो इसमें क्या होता है कि वार्म सलूशन में है कि एच्टु एस पास करने पर इसमें हम इससे याद रखना है बच्चों इस टु एस एक अच्छा रिड्यूसिंग एजन भी होता है ठीक है पॉलाइडल फॉर्मेशन नहीं होता है बच्चों सर्फेस कवस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने वीडियो बनाया उसको भी पूरा देख लेना ठीक है ना बहुत इंपॉर्टेंट ने जी एडवांस के लिए भी ठीक है हमने एक बनाया है वन शॉर्ट वीडियो म इसमें से कस्चन हर बार देख रहा हूं आ रहा है तो कुछ ऐसे चैपकरणस होते हैं बड़े ही इजी टारगेट होते हैंग्स को इखनोर करते हैं57 कहां से बनेंगा सर्फिस कमेश्टी से और डॉरॉर्टेट albo तो जो है पहँं है अग्र दिफॉरएट वहीज्य शूंग सब्सक्राइब करने का साधन नहीं हो तो तब भी और करता है और अच्छा दिमाग है उसके पास तब भी आइटी में असकता है नो हो एसे भी वो यह इन एक प्रण वो सैट कर लेते हैं इसके पार है मैं में बचाइं में बनाया हूव है तो इसे से चेप्टर्स होता है मिलमेरा है मर कार्बन लिग मसी के बहुत हएं इसलिकेट्स के विडियो अप जरूर देख ले जो मैंने बनाये हैं ठीक है बड़ा हम टेटेल में वैसा कोई कहीं भी वीडियो आपको नहीं मिलेगा ठीक है यह मैं अपने ऊपर कांफीडेंस से बोल ला हूं ठीक है तो आप सिलिकेट्स वगर पढ़ लें अच्छे से थीक ह है उसका भी वीडियो हमने बनाया हुआ है यह सब कुछ होते हैं जो बहुत कम टाइम भी है तो बहुत ज्यादा हो भी नहीं सकता है तो सलफर जो होता है जैसे सलफर यह होता है कुलाइडल होता है ठीक है यह यलो या वाइट कुछ होता है यह कुलाइड के फॉर्म होता है ठीक है तो अगर गरम रहेगा तो यह जो कुलाइड होगा वो नहीं बनेगा या डिजॉल हो जाएगा ठीक है तो वाम सलूशन लेने क कारर्ज होता है कि हम चाहते हैं to avoid formation of colloidal form ठीक है उस चीज को हटाने के लिए हम क्या लेता है वार्म से लोक्षन जाते हैं कि अगे कि अगे सब्सक्राइब कि एक जो है कि यह कॉपर है और प्लस टू है और जेड़ेंड प्लस टू है कि अगर हम इसमें एस्ट्वेस पास करते हैं ठीक है तो एस्ट्वेस होगा कॉपर को रिड्यूस कर देगा यह मिल जाएगा सी यूट्वेस ठीक है प्रेसिपिटेट के फॉर्म में और और डाइलूट एचल के प्रजेंस में ठीक है तो अब डाइलूट एचल जो हो कॉमन एइन इफेक्ट लगाएगा ठीक है तो जो जिंक होगा ठीक है न को उसका प्रेसिपिटेट नहीं हो पाएगा क्योंकि जडी एन सिल्फाइट प्रिंस में आ जाएगा और यह जो रहेगा वो रेजिडिव में आ जाएगा है ठीक है अब अगर हम इसमें H2S को पास करते हैं और NH4OH की प्रजेंस में ठीक है तब NH4OH का है बेस है तो वो क्या करेगा इसके अगरी डिसोसियेशन को और ज्यादा बढ़ा देगा अब आपको जेडियनेस का कै मिल जाएगा वाइट प्रेसिपिटेट कि छीए तो H2S जो हमने बताया था है कि हम एने टुएस को कंट्रोलिंग कर सकते हैं क्योंकि एने टुएस को आप कंट्रोल कर सकते हैं उसमें डाल करके उसका का कॉंसरेशन घटा सकते हैं उसमें बेस डाल करके उसका कॉंसरेशन बढ़ा सकते हैं ठीक है उसी प्रकार से तो यह एक फंडामेंटल बाते हैं ठीक है जिसमालो की इस कंटेनर में जो है आहल प्लस 3 है और एम्टी प्लस 2 है कि अब इसमें हमने एनेस फॉर विट इन प्रिजिंस ओप नेच फॉर सी यल डाल दिया है ठीक है तो एनेच फॉर वेट प्लस नस फॉर सियल अभी जो एनेच पॉर सियल है यह एनेच पॉर वेच के डिसोशीयोशन को सप्रेस करे गा इसका जो होगा तो इसमें जो aluminum plus 3 है अब तुम समझ सते हो कि इसके अंदर क्या क्या है तो al plus 3 जो होगा इसका hydraxide के form में है तो यह आज़ेगा यह जो होता है वाइट जिलेटीनियस पीपिटी आता है ठीक ना ऐसा वर्ड अगर लिखा रहता है तो जनली वह अलमेनियम से या सम्टाइम जिंग की बात होता है ठीक है अब क्योंकि इसमें वेच मैस बहुत ज्यादा है नहीं ठीक है इसलिए में इसमें प्रेसिप्टेट नहीं होगा तो यह फिल्ट्रेट में आजाएगा ठीक है और यह किस में आएगा रेजिट्यू में उसको चान लेंगे ठीक है यहाँ पर एम जी प्लस टू है अब अगर हम इसी में आ अगर हम इसी में आ अगर दाइ सोडियम हाइड्रोजन फॉस्पेट प्लस एनेस पूर को यह अगर हम इसमें मिक्स करते हैं तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा एम जी एनेस पॉर्ट है ठीक है पी ओफॉर्ट है यह वाइट पीपीटी आ जाएगा ठीक है तो चीजों को कैसे हम करते हैं ठीक है ना तो इसी तरह से देखना है कि माल लगते हैं कि एक और कंटेनर है जिसके अंदर क्या है कि एम जी प्लस टू है और कि बेरियम प्लस टू है ठीक है तो इसमें अगर हम लोग एड करते हैं आ अमोनियम कार्बॉनेट ठीक है कि एनेज़ फोर ट्वाइस कि सी ओ थी कि और इसमें अगर एनेज़ पूर सी एल भी रहेगा ठीक है तो यहां पर बीए सी ओ थ्री का क्या मिल जाएगा कि प्रेसिपोर्टेट मिल जाएगा और जो फिल्ट्रेट में यहां पर देखो यह प्रेसिपोर्ट है ठीक ना तो एक समस्क्राइब एनेज़ फूर सी एल और एनेज़एजो फोर घॉलट्व थ्री यह आपस में पर कर या बनालेगा घृट्व काया था इक है तो जो बाईगा बनी उ इक होता है यह किसा था कि पिर गए जैसे यह है CO3 2- प्लस NH4+, यह क्या मना आएगा? CO3HCO3- प्लस अमोनिया ठीक है? एक और पॉइंट समझना है, जैसे जब भी H2S पास होगा, ठीक है? H2S पास करते हैं तो बेसिक रेडिकल में क्या है? थर्ड ग्रूप में, F2 प्लस थी है, तो F2 प्लस थी इस H2S से मतलब रेडियूस हाजाएगा और F2 में कनवर्ट है जाता है तो F2 प्लस थी ठीक ना? F2 प्लस थी ठीक ना? आलवेज ट्रांसफोर्म्ड इंटो इंटो F2 प्लस थी अब F2 प्लस थी अब अगर आपने इसमें H2S पास कर दिया तो वो रेडिवसिंग एजेंट होगा इसमें अगर हमने H2S पास कर दिया तो अब यह बन जाएगा F2 प्लस थी इसलिए क्या करते हैं? इसमें 2-3 ड्रॉप जो हते हैं सेकेंड ग्रॉप का जो फिल्ट्रेट होता है हैना यह पूछा राता है 2-3 ड्रॉप आफ कॉंसेंट्रेट हेज चेनो 3 मिलाते हैं तब जाके यह वापस से प्लस 3 में बनता है ठीक है? और अगर हम इसमें फर्दर NH4Cl प्लस NH4 OH को एड़ करते हैं तब जाके FE OH का होल थ्राइस ठीक है? ब्राउन PPT आपको मिलता है ठीक है? और अगर आप इसमें NH4Cl प्लस NH4OH प्लस NH2S करेंगे तो यहाँ पी मिलेगा FE S का ब्लाइक प्रेसिप्टेट तो इसमें क्या हो रहना है? कि यह बेसिक मीडियम में NH2S का डिसोसियेशन जादा हो जाए इसलिए FE S जो होगा मिल जाए तो अब बच्चों हम लोग आगे जो है देखते हैं अब हम इंडिविजूल एसेटी की रेडिकल की बात है यह तो एक इलिमेंटरी बात हैं कुछ-कुछ समझ में आया होगा आपको ठीक न तो नेक्स्ट आते हैं लोग इंडिविजूल रेडिकल की तो सबसे पहले हम लोग इसमें देखेंगे कार्बोनेट के बारे में ठीक है सबसे पहले जो है वो है कार्बोनेट तो कार्बोनेट को डिटेट करने के लिए हम लोग HCl, HVR, HI, Dilute, HN3 एड़ कर सकते हैं जैसे माल लेते हैं कि यहां पर क्या है इसमें कार्बोनेट मौजूद है तो स्ट्रॉंगर एसिद रिप्लेशेज वीकर एसिद तो इसके अंदर हम डाइलूट, HCl, HVR, HI, HN3 कोई भी हम एड़ कर सकते हैं और दूसरा होता है ठीक है दूसरा होता है अल प्रेसी पिटेटिंग रिजेंट एड़ कर से तो इन दो तरीके से हम लोग क्या करते हैं कार्बोनेट का रिटेक्शन करते हैं कौन-कौन है प्रेसिपिटेटिंग बताया था तो अगर सलूशन में कार्बोनेट है तो अगर उसमें हम लोग तो क्या होगा कि यहां पर यहां पर समय क्या कार्बोनेट है इसमें हम लोग कोई भी नहीं डाईलूट इस अन्योंट लेशकते हैं दायलूट ह्टू एक्टी तो थो ले सकते हैं है क़्यूक तब कि ये सभी स्ट्रांग एंशीड होता है हुआ है फिक कारों अईच कर् टू सीलियो介 कमे चैनल में यहमच मच बड्रीजिसिकल में एकदशीड है ठीक है थेीट है मच मचi कि इस्ट्रांगर एसे लेसीड है skin कि अब होगे एस तू स्यो थी बनाएंगे और एस तू स्यो थी डिकंपोज होके स्यो टू गैस को लिबरेट करता है और यह जो स्यो टू होता है इसको बोलते है इफर्वेसेंस जैसे आपने सॉफ्ट ड्रिंग की बॉटल को डिक ना पिपसी वगरा विलिमका वगरा आप खो डिकंपोज हो जाते हैं सिर्फ दोख नहीं होता है इसमें होता है कि सभी कि बेसिक रिडिकल के कार्बोनेट अगर सॉल्ट यहां से पढ़ना है सिस्टेमेटिक पढ़ते जाना है ठीक नहीं वहुत कूद फायत की धरुदर ने तो डाइलूट एसल से क्या हो जाते हैं डिक डिकंपोज हो जाते हैं कि अद्धल हो जाते हैं एक सेप्ट हो इस रॉट होता है पढ़ा हो और और सिष्यू को सब्सक्राइब करदें अब यह इक्सेप्त तो मतलब समझ लेगी इंप्सक्राइं हो जाए तो आपको क्या मिलेगा यहां से स्योटू गैस होता है इसका इफ़र वेसेंस मिलेगा ठीक है तो कलरलेस और्डरलेस गैस है ना स्योटू निकलेगा ठीक है तो अब यह जो स्योटू यहां से निकल लिया उसको किसी ऐसे बेस में पास किया जाएगा जहां पर इसी बेस एक्षिन होगे और जो भी कार्बोनिट बनेगा वो क्या होना चाहिए इंसलॉबल होना चाहिए तो हमने क्या कहा था कि उसको पहले डिजॉल करते हैं उसमें इनायन निकालते हैं उस एनायन को फिर से किसे और के साथ रीट कराके फिर हम उसका प्रेसिपूटेशन रेक्षिन करते हैं ठीक है यहां से तो यह जो यह स्योटू जो निकलता है ठीक है उसे क्या करते हैं किसी बेस में पास करते हैं किसी बेस में पास करते हैं कि इसमें क्या होगा एसीड बेस रियक्षन होता है ठीक है और जो कार्बोनीट बनता है वो क्या होता है इन्सॉल्बल तो यहां सी होता है जैसे सी ओ टू को हम इसमें करते हैं इसको क्या होता है यहां पर बेराइटा वाटर तो इसमें अगर हम पास करते हैं तो यह बन जाता है CA CO3 White Precipitate, यहां पर क्या बन जाएगा? BA CO3 White Precipitate ठीक है? अब अगर आप हम इसे में एक्सेस में डाल जाता है तब यह जो Precipitate हो जाता है तो यह क्या हो जाएगा? Soluble हो जाएगा CA HCO3 उसने सारे Bicarbonate जो होते हों Soluble होते हैं एक्सेप्ट नासी बताया था तो यह होगा यह सॉल्वल हो जाते हैं कि ठीक है समझे तो यह जो सी ओटू है वो क्या है नान मेटल का उक्साइड है मतलब वो एसिरिक है समझे तो अगर जैसे इसी स्योटू को अगर हम लोग के वेच में पास करेंगे ठीक है तो यहां पर में लिएगा के टू स्योटरी है ठीक है यह सॉल्वल होगा और एक्सेस में पास करोगे तो यहां पर क्या हो जाएगा के एच स्योटरी यह भी क्या है सॉल्वल तो लाइंव वाटर बेरायटा वाटर अभी जो लाइम वाटर बेरायटा वाटर रही आ है सिमटेश्ट जो होता है सपर डाययोक्सइड भी देता है त्तों पूर यह बिधिता है तो इसमें डिफरेंश होता है यह अभी से समझ जाना है कि जो से CO2 को अगर हम लोग लाइम वाटर में पास करें ठीक है तो यहाँ पर CACO3 आएगा एक्सेस में अगर इसको हम एड़ कर लें यहाँ पर CAHCO3 यह स्टॉलबर होगा सेम चीज़ अगर हम लोग SO2 को लाइम वाटर में पास करें यहाँ पर CAHCO3 यह प्रेसिबुटेट आएगा एक्सेस में पास करते हैं यहाँ भी CAHCO3 यह भी सॉलबल हो जाता है तो इसकी पीछे की कारड क्या है ठीक है दोनों होता है तो हम कैसे इस पर क्या करेंगे हाँ कैन वी बिलीब कि यह जो है आँ अ फिर हम इस टेस्ट पे तो भरोसा नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए आपको जैसे क्या होता है कि जो CO2 जो है यह यह जो होगा प्लस पोर ऑक्सिदेशन इस्टेट में और सल्फोर सल्फर डियोक्सड यह भी प्लस पोर में लेकिन इस अगर किसी वाला जो होता है उसको कर सकते हैं किसी ऑक्सिड़ाजिग जैसे पोटेशियम डायकुरमेट पेपर के साथ करेंगे तो पोटेशियम डायकुरमेट का जो औरेंज रहेगा कलर चेंज उक ग्रीन बनना है क्योंकि सल्फर डायोक्सड किया रिद्यूसिंग एंट तो प्लस तृप्लस त्री कर देगा तो औरज सलूचन में हम छी फिल्टरफ जालते हैं तो तो ऑरेंज । तो अब आ ठीक एला केमी ने अलगा बाटीज आई। और आवस त्री एप सिरह बिट्रिह चाहिए खाल वह और दिस ब्रूटर जाते हैं ॥ क्योंकि स्योटू जो है वो रिडियूसिंग नहीं है ठीक है तो यह इसमें हम क्या कर सकते हैं डिफ्रेंशियेट कर सकते हैं अगर हम इसी को स्योटू जो है यहां पर केटू स्यार्टू सेवें तो इसमें क्या एगा नो कलर चेंज और अगर यहीं पर SO2 होगा इसको करते हैं K2, CR2, 7 तब क्या हो जाएगा और इंज से क्या हो जाएगा ग्रीन हो जाएगा तो अगर ऐसा होता है तो हम यह पता कर लेंगे कौन CO2 है और कौन SO2 है अब इसमें आता है पच्चो आइडेंटिफिकेशन बाई प्रेसिपिटेट रियक्शन आइडेंटिफिकेशन बाई प्रेसिपिटेट रियक्शन ठीक है तो CACL2 भला लते हैं अब बताया था हमने कौन कौन होते हैं CACL2, BACL2 लेडेसिटेट और अगेडेंटिफिकेशन तो यह होता है काबोनेट सभी प्रेसिपिटेटिटिंग एजन के साथ प्रेसिपिटेट बनाएगा ठीक ना काबोनेट रिडिकल सभी प्रेसिपिटेटिंग रीजन के साथ प्रेसिपिटेट बनाता है पहला लेते हैं विद सीए सील टू एंड बीए सील टू तो तो अगर बीए सील टू में कार्भनेयाइनड किया जाएमक तो क्या मिल जाएमक निएनड प्रेसिपिटेट क miljIS प्रेसिपिटेट अधा मैं कंद गतार खिशे सब्सकेM ठीक न है तिस रहे हम लोग डाइलूट एससी लगर डाल देंगे तो फिर से क्या जाय रहा है बचो रियक्षिन को समझने को सिस्ट रहना है रटना नहीं है समझो अच्छा इसमें हो क्या रहा है अब सोडा वाटर भी इसमें लेते हैं सोडा वाटर क्या होता है सोडा वाटर क्या होता है सीओ टू प्लस वाटर कि इसको हम लोग क्या होते हैं सोडा वाटर क्या बनाएगा एस्टू स्यो थ्री बनाएगा ठीक है यह होगा तो सोडा वाटर डाल दोगा तो यह क्या हो जाएगा बीए एच स्यो थ्री का ट्वाइस अभी क्यों जाएगा तो यहां से निकल जाएगा और यह भी क्या है यह सालोगा ठीक है अगला तो जो बीसे लटू साथ है वही किसे साथ होगा सी अगला यह नेक्स लेते हैं with लेड एसिटेट ठीक है तो लेड एसिटेट लेते हैं एक ना यहां इसके साथ लेता है ठीक है लेड इसे ठीक है तो कार्बोनेट आएन अब इसके साथ प्रेसिप्टेट बनाएगा ठीक है प्लस पीबी पूल्ट वैस ठीक है क्या आजाएगा पीबी सीओ थी वाइट आजाएगा अब यह जो पीबी सीओ थी होता है इसको अलग-अलग कंडिशन में डिजॉल्व किया जा सकते है तो इसमें डाइलूट एच नो थी डाल सकते हैं ठीक है तो यहां से क्या आएगा पीबी एनो थी का वोल्ड ट्वाइस ठीक है अब तुमकों को सार आपने हैं बेडाइलूट अब उसके बाद फिर हम यहां पर क्या ले लेंगे सोड़ा वाटर नियुक्त अब उसके बाद फिर हम यहां पर क्या ले लेंगे सोड़ा वाटर ले ले लेते हैं तो सेम उसी प्रकार से आएगा सोड़ा वाटर क्या होता है वाटर प्लास योटो तो को डिजॉल किया गया है पाने में वो है सोड़ा वाटर हाई प्रेशर पर ठीक ना यहां भी क्या बन जाएगा पीबी एच स्यो थी का फोल्ड तो एग्सी एनुर्ट्री अध्योट्री आगा सीओ थी2 माइनस है थीका है तो यह मिले अपको एज़ी टू और यह यलूईश यह वायट या वाइड माइट भी लिख सकते हैं तो यह होता है वाइट अब इसको आपको अलग अलग टाइप से डिटेक्ट करना है तो अगर आप इसमें लेते हैं डाइलूट हनो 3 ठीक है इसमें क्या मिल जाएगा एगनो 3 सॉलबल हो जाएगा प्लस यहां से स्योटू भाग जाएगा डिकमपोज हो कर अगर डाइलूट एचल होगे तो अगर इसमें का वाइट प्रेसिपुरेड आता है ठीक है प्लस स्योटू यहां से भी निकल जाएगा इसको अगर आप बॉयल कर लगते हैं तो एजी टूओ बन जाएगा यह ब्राउन कलर और अगर इसको हीट कर दोगे ठीक है अब यहां से एजी जो होगा सिल्वर ब्लैक आ जाएगा और यहां से हाफ ओटू निकल जाएगा आएगा आप इसे में अमोनिया सलुश्टन डाल लोगे ठीके नहीं तो अमोनिया जो होता है वह यह कॉम्प्लेक्स बना लेगा एजी एञे ऑनेस-3-4-2-0-2-1-2-2-1-2-2-1-2-3-1-3-1-2-2-1-2-2-2-1-2-3-2-1-3-1-3-5-1-1-2-3-4-1-2-1-2-2-2-1-1-2-3-1-2-1- है ठीक है और यह एक्स्प्लोसी होता है इसलिए क्या करते हैं कि जब भी अमोनिया में है ना इसलिए को तुरंत वाटर में बहार डालो ड्रेन आउट कर दो ठीक है अगर आप रखे रहें गे टेस्ट ट्यूब में ब्लास्ट हो सकता है और टेस्ट तूट सकता है चोट लग सकता है इसलिए तुरंत इसको हटा जेता है समझे है तो यह था बच्चो बाइकार्बोनेट और स्वारी कार्बोनेट हमने देख लिया नेक्स्ट इसमें रेडिकल आता है बाइकार्बोनेट यह है एच सीओ थरी माइनेस ठीक है तो इसमें भी पहला अगर आपने इसी लेते हैं प्लस बाइकार्बोनेट यहां से भी सीओ टू का क्या होगा एफ़र वेसेंस निकलेगा ठीक है अगर आप इसको बॉयल कर लेते हैं तो अब यह जो होगा एच सीओ थरी माइनेस यह सीओ थरी टू माइनेस प्लस सीओ टू तो यह कार्बोनीट में कनवर्ट हे जाएगा जैसे यह टू एच सीओ थरी ठीक है जैसे अगर हमने लिया सी एच सीओ थरी होल ट्वाइस इसको बॉयल कर लो तो सीओ थरी यह प्रेसिप्टेट आ जाएगा पड़ा होगा हम लोग ने हार्ड वाटर जो होता है जिसमें बाई कार्बोनीट का स्केल आ जाता है और वहां सीओ तो निकल जाता है तो हार्डनेस जोती दूर हो जाती है ठीक है लगी नेक्स्ट है डिस्टिंक्शन बिट्वेन बच्चो यह रिडिकल को आप हलके मनल है रहें न कार्बोनीट बाई काबनेट तो दिस्टिंक्शन बित्वेन बाई कार्बनेट अब कैसे पदा चलेगा कि क्या है ना दोनों में तो वही निकल ला है CO2 ही निकल ला है तो सिंपल सा तरीका है कि CACL2 और BACL2 ले लो ठीक ना तो टेक CACL2 और अगर मालो ये दोनों मौझूद है ठीक ना मतलब इसमें CO2 ये भी मौझूद है प्लस ये भी मौझूद है दोनों अगर मौझूद है तब कैसे करेंगे तो इसमें अगर हमने जैसे मालो हमने क्या डाल दिया CACL2 या BACL2 मालो इसमें एड कर दिया तब यहां पर क्या हैगा ये BACO3 का प्रेशिप्टेट आजाएगा ठीक ना तो ये वाला रेजिटिव बन जाएगा इसको छान लेंगे और फिल्ट्रेट अर फिलीट में क्या है फिल्ट्रेट में क्या है 허ver universities of the power center यहां पर क्या हैगा BACC3 ये तो स्वालबल है खिक है तो अब इसको हम लूँ अगर हम इसी मेंक्या कर दे तो ओ ठीक है बॉय कर दे ये BACO3 बन जाएगा ठीक है, प्लस यहां से CO2 निकल जाएगा, अच्छा इसमें NaCl डालने, देखो NaCl, तो क्या जाएगा, NaH, यह पक्का हो जाएगा कि अच्छा यह है, sodium bicarbonate, हमने बताया था कि all bicarbonates are soluble except sodium bicarbonate, ठीक है, अगर इसमें हम ammonia डाल जाते हैं, ammonia solution, तो ammonia जो होगा basic होगा, तो acid base reaction हो ज जाएगा, ठीक है, तो ammonia जो होगा, NH3 plus HCO3 minus, तो यह जो होगा, NH4 plus, plus CO3 2 minus बनाएगा, यह जो CO3 2 minus है, ठीक है, यह BA 2 plus के साथ rate कर जाएगा, और क्या बना जाएगा, BA CO3, ठीक है, तो ammonia जो है, वो उसका क्या करता है, इस रिक hydrogen को ले लेगा, ठीक हो, तो यह मतलब है कि how can you detect carbonate and bicarbonate, तो मतलब यह है कि अगर जैसे जहां पे carbonate है, तो तो सब कुछ है, अगर क्योब बाइक काबणा है, ठीक है, तो simple सी बात है कि इसमे हम, BA CO2 2 दालेंगे, ठीक है, इसमे हम, BA CO2 2 दालें, यहां पे BA CO3 का precipitate मिल जाए, मगर यहां पे, तो यहां पे solubal है, ठीक है, अब इसको हम थो करते हैं ठीक है कर लोगे तब प्रिस्वीट आ जाएगा ओंड यह तो सॉल्य चिकkeeper तो इस थे हम क्या कर सकतेगे मेट सकते ह Cyrus आधि समें बहुत ही काम की बात है कि 濃 okay sorry अनल सुखकोफु कर देख देख आपा है डिस्टिंक्शन हम महासे कर सकते है आबू से में एक बहुती काम की बात है kı है किौ आल बेसिक रेडिकल्स आर वाटर क्या होते हैं इनसॉल्बल होते हैं क्या होते हैं वाटर इनसॉल्बल एक्सेप्ट इनस्पोर प्लस और भारत सरकार है न बेरियम स्ट्रान्सियम और क्यों इनी के हाइड्रोक्साइड और ऑक्साइड क्या होते हैं सॉल्बल होते हैं बाकी सबके इनसॉल्बल होते हैं ठीक है तो मतलब यह हुआ कि अगर अगर क्या है आँ एच जी टू प्लस है जेटेएन टू प्लस पी बी टू प्लस एम जी टू प्लस स्यू टू प्लस है इस टाइब के रेडिकल है ठीक है न अगर हम इसको sodium carbonate के equal solution में add करते हैं, क्या करते हैं, sodium carbonate के equal solution में add करते हैं, अब बताव sodium carbonate है क्या पहले देखो, तो Na2CO3 ये क्या है, salt of, तो 100% break होगा, salt of strong base and weak acid, तो ये 2 Na plus, प्लस CO3, 2 minus, अब ये जो CO3 2 minus है, ठीके न, ये water से react कर जाएगा, और ये क्या बना लेगा, HCO3 minus plus OH minus, फिर से ये break हो सकता है, ठीक है, H2CO3 OH minus, मतलब अब कुल मिला के, ये जो sodium carbonate का equal solution है, वो क्या है, बेसिक है, ठीक है, तो इसमें क्या है कि जो Na2CO3 का जो equal solution है, ठीक है, ठीक है, इसमें क्या क्या है, इसमें carbonate ion भी होगा, और hydroxide ion भी होगा, दोनों होगा, है न, carbonate ion भी है और hydroxide ion है, ठीक है, हमने क्या कहा, कि अगर ऐसे radical जिनके carbonate, जिनके hydroxide, oxide क्या होते हैं, इन-soluble होते हैं, तो अगर उसको sodium carbonate के solution में, अगर हम लोग add करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, कि वो basic carbonate के form में precipitate होगा, ठीक है, तो मतलब अगर यहाँ पे, जैसे mercury है, तो यह क्या होगा, hgoholtwice.hgco3, ऐसे आगे, जैसे अगर lead होगा, तो pboholtwice.pbco3, जैसे magnesium है, तो mgoholtwice.mgco3 होगा, ठीक है, तो इसको बहते हैं, basic carbonate, ठीक है, उसे तरह cuoholtwice.co3 होगा, ठीक है, इस तरह से बच्चो तो यह पढ़ा होगा आपने है ना मेटलर्जी वगर मेलेकाई टेजुरेट इस टाइब से तो उसका रीजन यही होता है क्योंकि इनके जो हाइड्रोकसाइड होते हैं वो इनसौलबल होते हैं तो जो काबनेट के सलूचन में दोनों मौजूद होगा इसलिए दोनों का precipitation होता है तो इसी के लिए वहाँ पे हम लोग डॉट बना देता है तो अगर हम इसको हीट कर दें ठीक है कि इसको हीट कर दें तो यह आएगा HgO.HgCO3 यह ब्रावनिश रेड होता है अब इसको और हीट कर दिया जाए ठीक है तो यह कुछ थोड़ा सा जो है पूरी जर्णी ओफ इनॉगनी के मेश्ट्री आपको सब कुछ इस यहां पर मिलेगा एवरीटिंग ठीक है तो यह याद रखेंगे तो IIT में ऐसे ही conceptual चीजें हो पूछते हैं ठीक है जो concept होता है उस पर इसा नहीं कि बिना से रिपायर की चीजें पूछ लेंगे आपको लगता है यह यह तो याद कि बिकॉज यू डून्ट नो दा इन ना नॉलेज बिहाइंड दैट याद र विच फॉर्म विच फॉर्म इनसॉलबल हाइड्रोक्साइड्स और कार्बोनेट लग यह भी और दोनों इनसॉलबल अगर होगा ठीक है तो दे विल प्रोड्यूस बेसिक कार्बोनेट है ना बेसिक कार्बोनेट विद्ध एक्वस सोडियूम कार्बोनेट ठीक है इसी में आगे है कि दोज बेसिक रेडिकल विच फॉर्म शॉलबल बेसिक रेडिकल विच फॉर्म शॉलबल कार्बोनेट या इस्पेरिंगली शॉलबल कार्बोनेट और शॉलबल कार्बोनेट ठीक है अगा इनकी जु कावण विच अगा है इसका बेस्ट इक्जांपल किया बाचो अलमीनियम है ल प्लस 3 एफी प्लस 3 और इनकी जो काबनेर ना एफी प्लस 3 आपने ऐसा कभी नहीं लेखा होगा या एफी 2 ठीक न? प्लस 3 फोल्ड थ्राइस या सी आर्टू सी ओ फ्लस 3 फोल्ड ठीक न? यह सब जो ते हैं अगर हम यहां पे एने 2 UCO3 plus water में अगर हम इसको add करते हैं तो यहाँ पर अगर AL plus 3 है Fe plus 3 है या Cr plus 3 है तो यहाँ पर यह hydroxide की रूप में है क्योंकि हमने बताया कि इसमें दोनों मौझूद है तो carbonate भी मौझूद है और यह क्या है वेच महांस में तो यह इसके form में यह परसेप्रेट होगा Fe was whole thrice or Cr was whole thrice ठीक है तो अगला है with HgCl2 और HgNO3 का तो इसमें no PPT with कि बाइक कार्बोनेट के साथ कोई प्रेसिप्टेट नहीं होता है कार्बोनेट रहेगा तो यह इसके साथ प्रेसिप्टेट बना लेता है ठीक है यहां भी कहाएगा 3HgO.HgCO तो यह क्या है ब्रावनिश रिड़ यह है बेसिक मर्करी कार्बोनेट ठीक है यह होता है ब्रावनिश रिड़ अब हम लोग आते में चो नेक्स्ट है मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट सल्फाइड यह क्या है मोस्ट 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 इंपोर्टेंट क्यों मैंने ऐसा कहा क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा जो रेटिकल सिप्टेट होते हैं न सेकेंड ग्रूप में सेकेंड ग्रूप में सब सल्फाइड ग्रूप में हैं बदाय था कौन-कौन कौपर ग्रूप हो था कैडमियम ठीक है लेड और बिसमत और है ठीक है तो यह सब किसके रूप में होते हैं सल्फाइड के रूप में होते हैं और आर्सैनिक ग्रूप है डबल एस डबल ए प्लस त्री तो इनका बच्चों कला उलर याद है आपको मज़ाद हैं तो सब्सक्रीच से olho से यादे है अगले कंगर्वर्ष है तो है कि इदर तो सारे क्या थे उपधार वाले में सारे ब्लैक है न नीचे वाले में ये सब यलो थे यह क्या था बाइं बताया था ये मतलब ब्राउन और यलो कि अजाने स्नेस जोह ब्राउन होगा एस ये टू यलो होगा और इंतिमर sigu क्या था सब और ये यादे मैं इसको most most important क्यों कह रहा हूँ पहला करण है sulphide के मतलब अगर इसको आपने पढ़ लिया तो बहुत कुछ आपने पढ़ लिया इसके साथ सब ठीक है इसके अलावा ये तो था निको मंजन है निको मंजन ठीक है इनका color याद है ये सब तो black थे इसमें भी ये दोनों black होते हैं और ये पिंक flesh color होता है और ये white color होता है ठीक है तो sulphide तो क्या कारण है कि बहुत important मैंने लिखा ठीक है वजह यह है कि इतने सारे ये रेडिकल का जो precipitation होता है वो sulphide क्रों में बहुत सारी खास बात है कि ये बहुत ही अच्छा reducing agent होता है तो ये सब जो है इसको सबसे ज़्यादा important बनाती है maximum radical के साथ ये associated है इस वजह से ये जो है सबसे ज़्यादा क्या है सभी aceric radical में most important जो है sulphide है ठीक है तो कुछ बाते समझते हैं तो पहला लेते हैं कि अगर sulphide है तो इसका हम लोग identification करते है तो अगर हम dilute HCl और dilute H2SO 4 लेते हैं तो पहला लिए हमने with dilute HCl dilute H2SO 4 ठीक है आपको ज़र हम dilute HNO3 को नहीं ले रहे हैं तो डालूट की तरह ही एक करता है ठीक है तो इसमें पहले तो देख लेते हैं कुछ पॉइंट है कि सभी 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 बेसिक रेडिकल के शल्फाइड डाइलूट हC-L के साथ एक टूएस गैस लिबरेट नहीं करते है क्या मतलब है जैसे हम नहीं कहाने कि सी यू एस इसमें कहां डाइलूट है से ले डाल दो और कहां इस टूएस निकल जाए ऐसा नहीं होगा यह मतलब है ठीक है तो इस्पेशली जो होता है फॉस्ट एंड शेकेंड ग्रूप के रेडिकल कि नेवर कि लिबरेट कि लुनिट कि लिदेट विद धन दिलूप कि अटूप तिक बंग इसरेट मुनि कहा अटक कि अ discern कि भी कि अ छिएल जटएल इसरेट युनिट एस इसरा कि factories कि हम तो मालो कि अगर आपको यह अमने टेस्ट दे अ कि आ डिया अबीस को डिकल और एक एसरी के सब्सेट कर देकल निकल सुल्फाइड है और लिटीकल निकल तोि स्कुनी को फेकल एस्ट करो टो आपको दिया है ठीक क्योंकि यह değil है ना डालो इस निकले गें फता किसे चले तो किषुद कहा उसके लिए जब आपको आपको पेका बताया था तो तएसन से निगम करें प्रका किन और दो फिर थम कहाँ में अगर आपको करना है तो इसको हंडिट परसन करना carry तो डिजॉल करने के लिए क्या हएगा, बदा आदा सूरीयम कार्बोनेट एक्स्ट्रैक्ट, ठीक है, समझ गया, तो इसमें है कि अगर, अगर सल्फाइड का जो सॉल्ट है, सल्फाइड का सॉल्ट, ठीक न, वाटर सॉल्बल नहीं है, तो क्या कर देंगे। अकुन मड़ेफिन सोडीम कार्बोनेट ईक्सट्राक्ट do बना लेंगे सोडीम कार्बोनेट और एक्स्ट्राक्ट है अगर सुलफाइट का जो रेडिकल है अगर वो सॉलबल नहीं है ठीक है तो उसमें हम लोग क्या कर लेंगे सोडियम कापनेट एक्स्ट्रैक्ट बना लेंगे ठीक है तो कि यहां पर देता है इसका दो से तीन गुना है लेते हैं के सोडियम का और से पंद्रे Łcause क्या है ओर इसको क्षें आपकया हैं ठीक है यहां पर यहां पर उच्चेंज होजाता है घंठ समझ गया तो इस तरह सो जाता है यहां पर जैसे आ जाएगा एन टू एस टाइप का जाएगा इधर के आजाएगा मालोगा नाइए है तो एनाइटू नैस यू थी आ जाएगा इस टाइप से तो इसको फर्दर फिर टेस्ट कर सकते हैं अगला है कि जो मेटल सल्फाइट डाइलूट एसल के साथ रेस्पॉर्ण नहीं करता है और दू नॉट लिबरेट एस्टू एस ठीक है तो वह जिंक और एसल के साथ ज़रूर तो जिंक एसल के साथ साथ जरूर रेस्पॉंड करते हैं ठीक है क्योंकि देखू जो जिंक और एसल है ना जिंक प्लस एसल तो यह क्या होता है बहुत अच्छा रिटिसी है जडेंस एल टू प्लस टू एच बन जाएगा यह जडेंट प्लस टू प्लस टू इलक्ट्रॉन ठीक है जैसे माल लों हमने बताया था है इसका केस पी जो है ओडर ओफ टेंट के पावर माइनस 54 है ठीक है बहुत ही कम दे रहा होगा एच जी प्लस टू प्लस एस टू माइनस अब इसमें हमने जडेंट प्लस एसल डाल दिए ठीक है तो अब यह क्या होगा की जो एक प्लस ट्लस टू अश्ट यह उच्फ प्लस टू माइनस होगा क्या है कि षम आशक्राइक जो होगा यह एक्ट्रीगा यह उलक्ट्रॉन उसको मुझे प्लस यहां से निकल जाएगा और एच जी यह रहा जाएगा ब्लैक फॉन मर्करी का जो कलर होता है और क्या होता है ब्लैक अब इसमें एक और पॉइंट है कि जितने भी ब्लैक कलर के सल्फाइड होते हैं ठीक ना कि इसमें जितने भी कि ब्लैक यह आईटी एडवांस में आचुके हैं ब्लैक कलर के कि सल्फाइड होते हैं कि उसमें से सिर्फ एफ़ी एस है ठीक है कि उसमें से कि सिर्फ कि एफ़ी एस ही डाइलूट है एचल के साथ क्या देता है कि एच टू एस देता है डाइलूट एस यह डाइलूट एस टू एस तो पोर के साथ क्या देता है कि एच टू एस देता है कि मतलब यह अगर है ना एफ़ी एस है प्लास डाइलूट एस सिल आपने लिया यहां अब क्या मिलेगा एफ़ी सियल टू प्लस है यह में जाए ठीक है तो यह कुछ हम लोगों ने कुछ फंडा हमने तयार किया है सल्फाइड का कि यह सब आइटी एडवांस के लिए कुस्चन कैसे बनेंगे कहां से बनेंगे वो सारी बाते मैं आपको बता रहा हूं ठीक है जिसे नॉलेज रहे हैं यह कंसेप्ट है यह फंडामेंटल बाते हैं जो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए अब आपने सॉल्ट लिया अब सॉल्ट और सॉल्फाइड लिया ठीक है और इसमें हमने क्या कर दिया और डाइलूट एच्छी या डाइलूट डाइलूट अस्टू असूफोर पास किया तो यहां से क्या निकल जाएगा अस्टू अस तो अब इसके बारे में कुछ बात रहें समझ लें ठीक है यह यह होता है रॉत्टेन एग समें कलर लेस होता है अच्छा ये भी ब्लू फ्लेम के साथ जलता है लेम के साथ जलता है ठीक है ये भी ब्लू फ्लेम के साथ जलता है ये भी ब्लू फ्लेम मतलब इसके और भी है क्या को येस Co., most well known जो हो क्या है, Co., blue flame के साथ जलता है अच्छा, जो Co., होता है वो neutral oxide, बट H2S क्या है? acidic nature क्या है, Co. जो होता है, क्या होता है, neutral है, carbon monoxide है, यह neutral होता है, ठीक है? कुछ बाद है समझ नहीं ठीक है तो एच्टू एच जलेगा मतलब वो ऑक्सिजन के साथ रिट करेगा ठीक है यहां पर एच्टू बनेगा प्लस सल्फॉर यलो लिमिटेड ऑक्सिजन और अगर ज्यादा ऑक्सिजन ले लोगे जब यह प्लस ओटू तो एच्टू ओप्लस तो यह होगा एक्सेस में और यह है लिमिटेड नहीं ठीक है तो यह थोड़ा समझ आए कि कुछ बेसिक बाते हमने देखा कि बहुत-बहुत इंपोर्टेंट है यह सब इसके फॉर्म में आता है हैं डाइलुट-स इस सफोर हम ले सकते हैं सभी रेडिकल जो होते हैं जो सॉलफाइड होते हैं वो हैससील एसटोएस के साथ है अगर उन से लिविड करवाना है तो उसका उडीन काबनेट एक्स्ट्राइट बना वह सकते हैं या या फिर आप जिंक और एस्टेल डाल के कर सकते हैं, ठीक है, सबसे जो इन-soluble है, वो कौन है, वो मर्करी शलफाइड होता है, तो जब जींक और एस्टेल के साथ ये दे रहा है, तो बाकी लोग तो देंगे ही देंगे, यह हमने बता है, ठीक है, या उसका sodium carbonate extract ले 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 ले, ठीक है, और जित तो अब इसमें जो प्राइमरी जो टेस्ट होता है, ठीक है, जिसे मालो, lead acetate paper लाते है, यहाँ पर क्या है, इसे मालो, sulfide iron है, ठीक है, S2-, इसे आपने dilute acyl डाला, ठीक है, तो यहाँ से मालो, H2S निकला, अब इसकी उपर जो एक paper है, भीगा हुआ, ठीक है, कौन सा paper, lead acetate paper, lead acetate, तो यह जो lead acetate paper इसके माउथ पर रखा जाएगा, तो उसका जो color हो जाएगा, paper का color क्या हो जाएगा, black हो जाएगा, क्यों black हो जाएगा, यह न, PB, CS3, COO, twice, और यह H2S जाएगा, और यहाँ पर PBS, यह black कलो हो जाएगा, यह primary test होता है, ठीक है, और भी है, जिसे मालोगर में लिए, FES plus, S2SO4, dilute हमने लिए लिए, रूम टंपरेचर पे हैं, तो क्या होगा, FESO4, FES जो होता है, green color का होता है, FES plus, plus यहाँ से क्या होगा, S2S निकल जाएगा, ठीक है, इसे में हम लोग concentrated S2SO4 यूज नहीं करेंगे, ठीक है, क्यों नहीं करेंगे, अगर आपको S2S की smell चाहे, पानी है, तम नहीं करना है, क्योंकि यह जो S2SO4 होगा, यह S2S को oxidize करनेगा, वो sulfur dioxide आने लाएगा, तो यह जो concentrated S2SO4 है, यह H2S के साथ react करके, इसको oxidize कर देगा, ठीक है, SO2, कम proportionation जाएगा, यह plus 6, minus 2, और यह plus, disproportionation गोल्टा क्या होता है, कम proportionation, ठीक है, तो concentrated S2SO4, और Fe plus 3, plus 2 से plus 3 में भी करनाट हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, concentrated S2SO4, प्लस यह जो plus 2 है, अभी क्यों जाएगा, Fe plus 3 हो जाएगा, Fe plus 3 का जो कलर होता है, वो यल्लो कलर होता है, ठीक है, प्लस यहाँ से SO2 निकल जाएगा, clear, next, है, identification of liberated S2S, by reducing character, ठीक है, तो इसका आब identification देखेंगे, by its reducing character, ठीक है, तो शल्फाइड आएण, यह अगर ऑक्षिरेज होगा, तो सल्फर बनेगा, प्लस टू इलक्टोन, सल्फाइड आएण, यह जा सकता है, SO2 में जा सकता है, सल्फाइड आएण जा सकता है, SO4 में जा सकता है, तो यह किस में जाएगा, यह डिपेंड करता है, कैसा आप ऑक्षिरेजिंग एजन लेते हैं, ठीक है, अगर वेरी स्टॉंग ऑक्षिरेजिंग एजन लेते हैं, जैसे यह है, यह कब होगा, Concentrated HNO3 में होगा, ठीक है, या फिर Ozone के साथ होगा, या 10% H2O2 के साथ होगा, ठीक है, तो ऐसी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है, यह जैसे यह Concentrated H2O4, ठीक है, इस प्रकार से आता है, यह जैसे यहाँ पे है, F3 में है, ठीक है, या फिर CL2 Water है, या फिर BR2 Water होगा, ठीक है, तो ऐसी जगहों पे ऐसा होगा, ठीक है, ठीक है, तो यह Reducing Character शो करता है, ठीक है, ठीक है, जैसे मालो यह ही है, यह है, इसमें सुलफाइड आयन मौझूद है, और इसमें हमने पास किया, डाइलूट HCL, या डाइलूट H2O4, यहाँ से क्या निकला, H2S निकला, ठीक है, तो अब इस H2S को जो है, अलग अलग, जो है, ठीक है, जैसे केमिनो 4 के साथ, एड़ करता है, ठीक है, क्यमिनो 4, एसेडिक मेडियम है, तो यह जो H2S होगा, इसके साथ, रिड्यूस करेगा, और MN प्लस 2, जो परपल कलर है, कलरलेस या पिंक हो जाता है, प्लस सल्फर, ठीक है, अगर आप K2, CR2, 7 लेता है, इसमें अगर H2S जाता है, और इसे या प्लस 3 ये ग्रीन हो जाएगा, प्लस सल्फर, वाइट, टर्बीडिटी मिलना है, ठीक है, समझ गे, अब अगर हम इसमें I O 3 माइनेस लेते हैं, आयोडेट लेते हैं, ठीक है न, कि H2S को, इसमें पास करते हैं, इसमें क्या है, I O 3 माइनेस, इसके साथ H2S 104, एसिरिक मेडिया में लेते हैं, ठीक है, तो, इसमें अगर हम H2S या SO2, दोनों के लिए हैं, ठीक है, तो इसमें I O 2 बन जाएगा, प्लस इ माइनेस हो, और यह मिल करके I 3 माइनेस, i3- कलर जो होता है ब्राउन कलर का होता है ठीक है यह ब्राउन हो जाती है ठीक है i2 प्लस i- i3- ब्राउन हो जाएगा तो यह जो i3- है अगर इसमें हम excess of h2s पास करते हैं तो अब यह i- हो जाएगा colorless हो जाएगा ठीक है i3- को मानोगे कि i2 प्लस i- है ठीक है अगर हम इसमें starch paper डालते है तो blue color बन जाएगा blue color ठीक है और CCL4 के साथ करते हैं तो CCL4 जो होता है वो violet layer हो जाता है ठीक है मतलब समझ में आए देखो यह जो iO3- plus h2s4 यह acidic medium में है अगर आप इसको इसमें h2s पास करेंगे तो यह plus 5 से किसमें चला जागा 0 में चला जागा i2 plus i- ठीक है इसको हम लोग बोले कि i3- है अगर यह i3- में h2s एक्सेस में अगर हम कर देंगे तो यह पूरी तरह से i- मतलब i2 जो है ना वो oxidizing agent है प्लस यह जो sulfide है इसके साथ rate कर जाएगा तो यह s बन जाएगा प्लस i- बन जाएगा ठीक है तो यह इस तरह से आजाएगा अब जो i2 होता है उसको अगर हम starch में डालेंगे तो यह आजाएगा ठीक है कार्बन टेट्रक्लोराइड में अगर हम लोग i2 पास करते हैं ठीक है तो यह violet layer आजाएगा ठीक है ठीक है तो यह अगर है H2S और अगर हम इसको short में लिखें तो अगर हम Fe plus 3 लेंगे तो यह क्या बन जाएगा Fe plus 2 जो की green color का हो जाएगा प्लस alpha यह cloudy white 1% H2O2 यह mild oxidizing agent होगा H2O plus S हो जाएगा 10% H2O2 लोगे तो यह और strong oxidizing agent जाएगा यह H2O4 बना लेगा Ozone very very powerful oxidizing है तो यह H2O4 बना देगा sulfur को CL2 water ले लोगे CL2 water तो इस case में S plus SCL बना लेगा ठीक है bleaching powder same वही काम करेगा COOCL twice यहाँ पे CACL2 plus S यह बन जाएगा concentrated S204 ले लोगे तो SO2 plus S बन जाएगा ठीक है concentrated S204 के साथ अगर heat कर लोगे तो पूरी तरह से SO2 बन जाएगा और अगर इसको SO2 के साथ ठीक है SO2 के साथ कर लोगे तो S बन जाएगा ठीक है यह कुछ रिएक्शन से आइडेनिटिफिकेशन ठीक है इसकी रिड्यूसिंग नेचर के कारण ठीक हो तो अगला वीडियो हम लोग बनाते हैं तो ध्यान से बढ़ते रहना है नोट्स बनाते रहना है पॉजिटिव माइड फ्रेम से रहना है ठीक है कोई भी निगर्टिविटिटिव निगला ना इसमें कोई भी हाड कोश्चन नहीं विराना है टेस्टिरी जोएन क्या टफ टॉफ तफ कोश्चन लगाना है प्रस्टे नहीं होना जो आता है बस में ही लिखके आना